Welcome friends, मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Sam Tutor club में। JPSC यानी Jharkhand Public Service Commission का फॉर्म आ गया है। Deputy Collector, Jail Superintendent संबंधित बहुत सा वैकेंसी है उसमें अलग अलग पोस्ट के लिए, तो इसी के बारे में मैं आपसे इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं। तो बने रहे वीडियो में लास्ट तक, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपना विचार जरूर रखें। यदि आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आपको goverment job और टेक्नोलॉजी वीडियो संबंधित जानकारी मिलता रहता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल का घंटा बटन भी जरूर क्लिक करें, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसका Notification सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और इस चैनल का कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं हो इसके लिए ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट करें।
वीडियो में आगे बढ़ने के पहले मैं आपको बता दूं कि इस फॉर्म से संबंधित जो भी जानकारी है, यदि आपका इसका पीडीएफ फाइल चाहे Notification का पीडीएफ फाइल, तो उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां से जाकर आप इस एग्जाम के लिए जो डिटेल रूप से आप Notification चाहें तो पढ़ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। Official website पर जाने का भी लिंक दिया है, ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक दिया हुआ है। और इस एग्जाम की तैयारी के लिए आपको जो बुक चाहिए तो बुक का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप इस एग्जाम से संबंधित जो बुक है आप परचेज कर सकते हैं। जैसे प्रीवियस ईयर का जो, जो क्वेश्चन आया है, पिछले कुछ साल का जो Question bank है, तो वह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस बुक का लिंक दिया हुआ, वहाँ से जाकर आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं Jharkhand Public Service Commission से जो वैकेंसी है उसके बारे में। उसमें टोटल दो सौ बावन वैकेंसी आया है। उसका जो लिस्ट है मैं एक नीचे लिख कर तैयार किया हूँ, उससे मैं उसके सहारे में आपको बता रहा हूँ। दो सौ बावन वैकेंसी है और विभिन्न अलग-अलग पोस्ट के लिए है, और सब जो भी पोस्ट है सबके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा चलकर क्या है जो आपको Notification पर लेकर चलूँगा। पहले मैं आपको बता दूं जो टोटल दो सौ बावन वैकेंसी है उसमें अलग-अलग तरह का वैकेंसी है। या फॉर्म अभी ऑनलाइन होना चालू हुआ नहीं है। पंद्रह फरवरी से आप इसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह फरवरी से लास्ट जो डेट है वह पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस तक रखा गया है। और इसमें जो है इसका जो फी है आप जो है ऑनलाइन पेड कर सकते हैं। इसमें जो आ गया, जो अनरिजर्व कैटेगरी में आ गया, ई डब्ल्यू एस आ गए, ओ बी सी, बी सी, ये सब जो आ गया उनका छः सौ रुपया फी लगेगा और बैंक के माध्यम से आप इसे पेड कर सकते हैं ऑनलाइन। और जो एस सी एस टी, जो झारखंड का जो कैंडिडेट है एस सी एस टी में आ रहे हैं, झारखंड के पर्सनली रहने वाले हैं, तो उन्हें डेढ़ सौ रुपया लगेगा। सिर्फ झारखंड वालों के लिए, एस सी एस टी वालों के लिए, हर किसी के लिए नहीं। और जो हैंडीकैप्ड में आ रहे हैं, फिजिकल हैंडीकैप्ड कैटेगरी में आ रहे हैं, उन्हें किस तरह कोई फी देने की जरूरत नहीं है। इसका जो फी है आप ऑनलाइन जो पेड कर सकते हैं, credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से किसी भी तरह से आप पेड कर सकते हैं। और इसमें जो इसका जो एग्ज़ाम होगा, आपको जैसे कि पता है इसमें दो तरह का एग्ज़ाम होता है, पीटी होता है, फिर पीटी के बाद मेन एग्ज़ाम होता है। तो पीटी का जो एग्ज़ाम है वह दो मई दो हज़ार इक्कीस को होगा और मेन का जो एग्ज़ाम है वह सितंबर महीना का जो चौथा सप्ताह है उसमें इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। उसके बारे में बाद में आएगा Notification, बाद में कोई न्यूज आएगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा।
इसमें एज के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो मिनिमम एज है वह 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम जो एज है वह 35 साल होना चाहिए। और जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पता ही होगा, ग्रेजुएशन होना चाहिए। और साथ ही साथ जो मतलब पहली बार भर रहे हैं तो उनके मन में एक डाउट होता है कि मतलब यदि मेरा फाइनल ईयर चल रहा है और इस बार मेरा रिजल्ट आने वाला है, इस बार मैं एग्जाम देने वाला हूँ, तो मैं अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं। तो जो अपेयरिंग में है, जो एग्जाम जिनका हुआ है, होने वाला है, तो फाइनल ईयर में है, तो वह भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स में जरूर पूछिएगा। और इसका जो एग्ज़ाम है तो इसमें आप आरक्षण जो लेना चाहते हैं तो आरक्षण आपको सिर्फ और सिर्फ जो है आप जो झारखंड के निवासी हैं उनको ही मिलेगा, अदर स्टेट वालों के इसमें किस तरह कोई आरक्षण का फ़ायदा नहीं मिलेगा। और, और एक चीज़ और, जो शादीशुदा हैं तो जिनका एक से अधिक पत्नी या पति हैं तो वो इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए क्या है कि इसके लिए इसको आप, आपको इसका Official website है वहाँ पर आपको विजिट करना होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाएं। जाने के बाद आप ऑनलाइन अप्लाई पर क्लिक करें। 15 जो फरवरी है उसके बाद ही यह लिंक आपको अवेलेबल किया जाएगा। तो how to apply करके होगा, वहाँ से जाकर आप अप्लाई करें। तो इसमें जो भी चाहिए अपना नाम, name, father's name, educational qualification, email ID, mobile number, सब कुछ सही सही भरना है। और हाँ, इसमें जो है क्या है कि आपको जो यूजर आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा उसे आपको सेव करके यानी याद करके रखना है। फोटो का जो साइज है वह आपको उसमें मेंशन रहेगा, उस हिसाब से आप कलर फोटो दें। और एक चीज़ और बता दूं, इसका जो सिलेबस है डिटेल रूप से सिलेबस के लिए मैं एक अलग वीडियो लाऊंगा, उसमें आप उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। तो उसका भी एक वीडियो आएगा जल्द ही, वो वीडियो मैं लाऊंगा, इसके बाद तुरंत वो वीडियो लाऊंगा। तो इसमें जैसे मैं आपको बता दें, एग्जाम पीटी और मेन का एग्जाम होगा। पीटी में दो पेपर का एग्जाम होता है और मेन जो है, मेन में भी आपको एग्जाम होगा। आपको जो आगे बत-, चलकर इसके बारे में डिटेल्स बताता हूँ। पीटी में 400 नंबर का एग्जाम होता है और मेन है तो मेन में 950 का और 100 नंबर का फिर आपका इंटरव्यू होता है।
तो यहाँ पर ये है झारखंड लोक सेवा आयोग, विज्ञापन संख्या यहाँ पर दिया हुआ है, Official website यहाँ पर दिया हुआ है और कौन-कौन सा पोस्ट है जो एक बार बताने के लिए मैं यहाँ पर लेकर आ, आपको आया हूँ। सबसे पहले जो है उप समाहर्ता, जिसे इंग्लिश में Deputy Collector भी कहा जाता है, उसका टोटल 44 पोस्ट है। और आप किस कैटेगरी में आते हैं, कैटेगरी वाइज के हिसाब से यहाँ पर दिया हुआ है। टोटल कितना वैकेंसी है, कौन सा अनुसूचित, अनारक्षित, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, ये सब तो अपने हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं किस कैटेगरी में आप आ रहे हैं। उसके बाद फिर है दूसरा नंबर में, वह है पुलिस उपाधीक्षक, जिसे इंग्लिश में Police Sub Inspector भी कहा जाता है, उसका टोटल 40 सीट है और कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर सब दिया हुआ है। फिर है तीसरा जो है वह है District Coordinator का, जिला समादेष्टा, टोटल 16 इसका पोस्ट है, 16 वैकेंसी है इसका।
और यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है। फिर है यहाँ पर Jail Superintendent का, इसका दो वैकेंसी है। और उसके बाद जो है फिर यहाँ पर जो है सहायक नगर आयुक्त कार्यपालक पदाधिकारी विशेष, यह जो है यानी असिस्टेंट म्युनिसिपल कमिश्नर का जो वैकेंसी है वह वह है जो 65 है, पैंसठ वैकेंसी है। और यहाँ पर अपना कैटेगरी वाइज के हिसाब से देख लीजिएगा। मैं इसलिए बता रहा हूँ ये आपको देख लेने के लिए क्योंकि मैं यदि बताता हूँ तो ये फिर काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। आप वीडियो इतना देर तक यहाँ पर रुक रहा है, आप चाहें तो पॉज करके सब देख सकते हैं। फिर है झारखंड शिक्षा सेवा वर्ग टू यानी झारखंड एजुकेशन सर्विस, इसका इकतालीस वैकेंसी है। फिर जो है वह है Junior Registrar रजिस्ट्रार का है, वह है टोटल दस वैकेंसी अवर निबंधक। फिर है सहायक निबंधक, तो जिसको Assistant Registrar जो है वह छः वैकेंसी है। उसके बाद है सहायक निदेशक सुर, सामाजिक सुरक्षा, यानी जिसे इंग्लिश में कहते हैं असिस्टेंट डायरेक्टर। मैं इंग्लिश इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये जो इतना हिंदी है, हिंदी मतलब सब लोग नहीं जानते हैं, हिंदी कठिन हो जाता है बोलना समझना ये सब ये सब पोस्ट का, तो इसीलिए इंग्लिश ज़्यादा बढ़िया से समझ में आएगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। इसका दो वैकेंसी है। फिर है नियोजन पदाधिकारी, जिला नियोजन पदाधिकारी यानी प्लानिंग ऑफिसर, इसका नौ वैकेंसी है। और उसके बाद है Probation Officer का, तो वह है सत्रह वैकेंसी। इस तरह टोटल ऐड करने पर टोटल दो सौ बावन वैकेंसी यहाँ पर आ रहा है। तो और किस पोस्ट में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और जो दिव्यांग कोटा में आ रहा है उनके लिए सब कुछ यहाँ पर टोटल दिया हुआ है। अब फिर यहाँ पर जो वेतन मान है वह देख लीजिए। Deputy Collector का जो है वह है वेतन बन, मान बनेगा तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे चौवन सौ। पुलिस उपाधीक्षक यानी Police Sub Inspector का जो है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे चौंतीस सौ है। जिला समादेष्टा यानी District Coordinator का जो है वह तिरानवे सौ से, इसका भी सेम ही है चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे चौवन सौ, मतलब सबका सेम ही है यहाँ पर। फिर है Jail Superintendent, तो इसका भी सेम ही है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे चौवन सौ है। फिर है असिस्टेंट म्यूनिसिपल कमिश्नर का, तो इसका भी है सेम ही है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ से चौवन सौ, यानी सबका जो ग्रेड पे है यहाँ पर आप सेम ही है यहाँ तक है, यानी ये जो है Assistant Registrar तक सबका सेम ही है। उसके बाद यहाँ पर इधर आपका वेतनमान सेम बना, लेकिन ग्रेड पे में फिर थोड़ा अंतर हो जाता है।
यहाँ जो दिया हुआ है Assistant Registrar, तो इसका जो ग्रेड पे है अड़तालीस सौ हो जाता है, बाकी सबका सेम ही है, Probation Officer तक का सबका ग्रेड पे अड़तालीस सौ ही है। और नियोजन पदाधिकारी, जिला नियोजन पदाधिकारी जो है इसका भी है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे अड़तालीस सौ है। और जैसा कि आपको बता दिया हूँ, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, उम्र है चौंतीस सॉरी उम्र है जो वह इक्कीस से पैंतीस साल तक होना चाहिए। अब यहाँ पर ये देख लीजिए, जो एज में है वह रिलैक्सेशन की जो बात है, तो जो ईबीसी में आ रहे हैं बैकवर्ड क्लास में सैंतीस साल जो है पैंतीस साल ऐसे एज है, लेकिन इन लोगों को सैंतीस साल तक फॉर्म भर सकते हैं। फीमेल जो अनरिजर्व कैटेगरी में या फिर ईबीसी में आ रहे हैं, बैकवर्ड क्लास में आ रहे हैं तो अड़तीस साल तक फीमेल कैटेगरी में। एस सी एस टी में मेल फीमेल जो भी हैं चालीस साल तक भर सकते हैं। और जो हैंडीकैप्ड कैटेगरी में आ रहे हैं फिजिकल हैंडीकैप्ड में, तो उन्हें दस साल का जो है रिलैक्सेशन दिया गया है, इस सर्विसमैन को पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। फिर यहाँ पर एक चीज़ जो है, यह देख लीजिए, पुलिस उपाधीक्षक, जिला समादेष्टा, कारा अधीक्षक, Probation Officer, ये सब के लिए जो है शारीरिक योग्यता दिया गया है। अनारक्षित पिछड़ा तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो पुरुष हैं उनका न्यूनतम जो हाइट है वह, वह एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति वर्ग के जो मेल कैंडिडेट हैं उनका न्यूनतम एक सौ बासठ सेंटीमीटर। अनारक्षित पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी जो के जो महिला कैंडिडेट आ रहे हैं तो उनका जो मिनिमम जो हाइट है एक सौ पचपन सेंटीमीटर और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का जो फीमेल कैंडिडेट है उनको न्यूनतम एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए। फिर चेस्ट का पैमाना है वह मेल कैटेगरी के लिए वह समान जनरल पिछड़ा और जो ओबीसी में जो आ, जो अति पिछड़ा वर्ग के जो पुरुष उम्मीदवार आ रहे हैं उनका जो चेस्ट है बिना फुलाए हुए वह इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के जो मेल कैंडिडेट है उनका जो चेस्ट है वह बिना फुलाए हुए 79 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब पीटी एग्जाम के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें दो पेपर का एग्जाम होगा, जनरल स्टडी फर्स्ट और जनरल स्टडी सेकंड, और दोनों है वह दो दो सौ नंबर का एग्जाम है, यानी चार सौ नंबर का करा है। दो घंटा का एग्जाम होगा, मल्टीपल चॉइस यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा और हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन रहेगा। फिर कह रहा है कि इसमें जो होगा दोनों, दोनों पेपर यानी जनरल स्टडी फर्स्ट और जनरल स्टडी सेकंड दोनों का नंबर जो दो दो सौ नंबर है दोनों को ऐड करके यानी चार सौ नंबर में जितना नंबर आएगा उसी के हिसाब से रिजल्ट दिया जाएगा और पंद्रह गुना रिजल्ट आएगा, यानी पीटी का जो रिजल्ट है वह वैकेंसी का पंद्रह गुना आएगा, यानी जो दो सौ बावन वैकेंसी है तो दो सौ बावन को आप पंद्रह से गुना कर लीजिए, जो आएगा उतना ही रिजल्ट आएगा। और उसके बाद फिर मेन में वही क्वालिफाई करेंगे, मेन के एग्जाम वही सब कैंडिडेट देंगे फिर।
और फिर उसके बाद दिया हुआ है जो मेन का एग्ज़ाम देंगे, तो मेन के एग्ज़ाम के लिए फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि कह रहा है कि इसमें पीटी में तो कह रहा था दो पेपर था, लेकिन इसमें कह रहा है कि छः पेपर होगा, जिसका जो है कह रहा है कि आगे पारा सेवनटीन में बताया गया है। तो उसका मैं अलग से एक वीडियो लाऊंगा सिलेबस का, बार बार मैं बता रहा हूँ, अभी ऐसे ही आपको बताता हूँ। और छः पेपर का जो एग्ज़ाम होगा तो उस हिसाब से फिर रिजल्ट आएगा। और कह रहा है कि जो उसमें क्वालिफाई कर देंगे, उसमें जिनका रिजल्ट होगा उसके आधार पर इंटरव्यू के लिए उनका सिलेक्शन किया जाएगा। पेपर टू से पेपर सिक्स यानी टोटल छः में से पाँच पेपर का जो नंबर है उसके आधार पर इंटरव्यू के लिए उनको बुलाया जाएगा। फिर कह रहा है कि इंटरव्यू के लिए कितना रिजल्ट आएगा मेन के कैंडिडेट का, तो मेन में जो भी मेन का जो रिजल्ट है वह टोटल वैकेंसी का two point five, two point five से आप गुना कर लीजिए, जितना आएगा उतना ही रिजल्ट आएगा। और उसमें जो बचे कैंडिडेट इंटरव्यू में जो आप रिजेक्ट होंगे और उससे जो बटेंगे बचेंगे उन्हीं का सिलेक्शन किया जाएगा। और फिर उसके बाद इंटरव्यू के लिए जो है कहता है सौ नंबर का इंटरव्यू होगा। और उसके बाद फिर कहता है फाइनल जो मेरिट लिस्ट है, आप कितना नंबर लाते हैं रिटन टेस्ट मेन और मेन इंटरव्यू में, मेन का जो रिटन टेस्ट है और मेन का जो इंटरव्यू टेस्ट है फिर जो होगा उसके आधार पर कितना आप नंबर लाते हैं उसी के आधार पर फिर मेरिट लिस्ट बनाया जाता है। मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वह है फोर्टी परसेंट रखा गया है। तो हर कैटेगरी के यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, एस सी एस टी और फीमेल कैटेगरी का जो है वह मिनिमम थर्टी टू परसेंट, ई वी सी में जो आते हैं उनके लिए थर्टी फोर परसेंट और बी सी में जो आ रहे हैं उनके लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट और प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप में जो है उनके लिए थर्टी परसेंट और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में जो आ रहे हैं ई डब्ल्यू एस में उनके लिए फोर्टी परसेंट जो है वह मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स रखा गया है। और एक चीज़ और जो है जो महत्वपूर्ण चीज़ है जो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर दिया हुआ है कि फॉर्म भरने के पहले जो यहाँ जो कहता नोटिफिकेशन का जो है how to apply section ज़रूर पढ़ लें। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, लिंक दिया हुआ है, नोटिफिकेशन का पीडीएफ फाइल डाउनलोड करें और उसे पढ़ सकते हैं। और इस एग्ज़ाम से संबंधित आपको भरने में कुछ परेशानी हो रहा है, कुछ दिक्कत आपको आ रही है, तो डायरेक्ट यहाँ पर नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके इनसे पूछ सकते हैं। एक और हेल्पलाइन यहाँ पर दिया हुआ है, दो हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, तो यहाँ पर आप पूछ सकते हैं। ये जो नंबर है वह पेमेंट के लिए है, पेमेंट संबंधित जानकारी के लिए। और इस नंबर पर आप पता कर सकते हैं फॉर्म भरने से संबंधित कुछ परेशानी हो तो आप इसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। और मैं आपको बता दूं, जैसे कि पहले भी बताया था कि इसके बारे में सिलेबस का, इसका पीटी और मेन में का जो आप तैयारी कर रहे हैं तो क्या क्या चीज़ पढ़कर जाना है, तो सिलेबस के लिए जो वीडियो है मैं अलग से लेकर आऊँगा, तो वो वीडियो जरूर देखेंगे। यदि आप इस फॉर्म को फिलअप करने जा रहे हैं तो, नहीं भी करने जा रहे हैं, नेक्स्ट ईयर में भी करना है, तभी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आपको जरूर कुछ गेन हुआ कि कैसा सिलेबस आता है, कैसा क्या होता है। तो वीडियो को यदि अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में आप अपना विचार जरूर रखें। यदि आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का घंटा बटन क्लिक कर दें, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस एग्जाम से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन होगा जरूर आता रहेगा। तो चलिए मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।